नमस्कार, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में अभी हम बात कर रहे हैं अग्निवीरों को लेकर उठाए गए बड़े कदम के बारे में। रक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है, जिसके तहत अग्निवीरों को क्रमशः बारहवीं कक्षा के उपयुक्त प्रमाण पत्र और स्नातक की डिग्री प्रदान की जाएगी। इसका मकसद सशस्त्र बलों में सेवा करते हुए अग्निवीरों को निरंतर शिक्षा की सुविधा प्रदान करना और उनकी विशेषज्ञता और अनुभव के अनुसार उपयुक्त कौशल प्रमाण पत्र प्रदान करना है। रक्षा मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के साथ ही तीनों सेनाओं, भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना ने विभिन्न हितधारकों के साथ समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए। इस मौके पर रक्षा मंत्री ने कहा कि इस समझौते के साथ Agniveer अपनी शिक्षा को समय पर पूरा करने और अतिरिक्त गुण और कौशल विकसित करने में सक्षम होंगे। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि एनओएस उन्हें उनकी कक्षा दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास करने में मदद करेगा, जबकि विश्वविद्यालय में नामांकित Agniveer सामान्य उच्च अध्ययन में अपने पाठ्यक्रम का पचास फीसदी पूरा कर सकते हैं। Agniveer इग्नू से स्नातक की डिग्री या आवश्यक क्रेडिट के साथ दो साल पूरा होने पर Agniveer डिप्लोमा प्राप्त कर सकते हैं। योग्यताओं के आधार पर अग्निवीरों को सशस्त्र बलों में चार वर्ष की अवधि पूरी करने के पश्चात कौशल प्रमाण पत्र भी जारी किए जाएंगे। पंद्रह जून 2022 को अग्निपथ योजना की घोषणा की गई थी। इसके तहत केवल चार वर्ष की अवधि के लिए सैनिकों, नौसैनिकों और वायु सैनिकों की भर्ती की जाएगी। नई अग्निपथ योजना के तहत भर्ती किए गए अग्निवीरों के पहले बैच का प्रशिक्षण हाल ही में शुरू हो चुका है, जिसमें से 25 फीसदी नए चयन के बाद स्थायी कमीशन के लिए लिया जाएगा। अग्निपथ योजना में साढ़े सत्रह वर्ष से इक्कीस वर्ष की आयु के बीच के उम्मीदवार ही आवेदन के लिए पात्र हैं।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।